आज मैं आपके सामने सीएमएस इन्फो के बारे में बात करूंगा। रीजन बीइंग कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स के अंदर कंपनी ने ये बोला है कि उनके प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ के अंदर और रेवेन्यू ग्रोथ के अंदर 17 से 19% का ग्रोथ मल्टीपल बना हुआ है आने वाले फ्यूचर के अंदर। ये बातें और कंपनी के प्रॉफिट मार्जिन को समझ के जो कि साढ़े सोलह परसेंट का है, वहां पे मेरे को ये समझ में आ गया कि जहां मेरी थीम जो है कि इंडियन इकोनॉमी 6-7% पे ग्रो हो रही है, आप ऐसी कोई कंपनीज पकड़ें जो कि 3 टाइम्स ग्रोथ दिखा रहे हों और कंपनी के रेवेन्यूज, मार्जिन्स और प्रॉफिटेबिलिटी अगर इंटैक्ट है तो ये मेरे लिए पोर्टफोलियो के अंदर इंक्रीज सिचुएशन होती है अपनी बेट्स को करने के लिए। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसे बिजनेसेस हैं जो कि इंडियन इकोनॉमी से 3 गुना, 4 गुना, 2 गुना की स्पीड से बढ़ रहे हैं और इनके ग्रोथ में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम भी नहीं दिखाई दे रही। प्लस कंपनी ने ये बोला है कि उन्होंने इस टाइम पीरियड के अंदर अपनी अराउंड 500 गाड़ियां भी कैश मैनेजमेंट बिजनेस के अंदर ऐड करी हैं। तो आपको ये भी समझ में आ गया कि कंपनी का ग्रोथ का आउटलुक जो है वो भी अभी भी इंटैक्ट है। ये ऐसा टाइम पीरियड होता है क्वार्टरली रिजल्ट्स का जहां पे आपको अच्छी कंपनियां छांटनी शुरू करनी है, जो कंपनीज के अंदर वैल्यूएशन का पंगा है और ग्रोथ मिसिंग है। ग्रोथ अगर मिसिंग है ना, उस कंपनी को देखना भी बंद कर दो, क्योंकि जो कंपनी इंडियन इकोनॉमी के साथ ग्रो नहीं हो रही ट्वाइस और थ्राइस की स्पीड पे, आपको वो कंपनीज देखने की जरूरत ही नहीं है। सिंपल सी बात है, सीएमएस इन्फो आज इंडिया के अंदर कैश मैनेजमेंट का जो बिजनेस कर रहे हैं उसके अंदर उनके जो क्लाइंट्स हैं आप बैंकिंग सेक्टर के सारे दिग्गज कंपनीज समझ सकते हैं। ये ऐसा ठेका है बिजनेस का कि जितने भी बैंक्स हैं इंडिया के, उनको ना अपना कोर बिजनेस पे फोकस करना है और सर्विसेज बिजनेस के अंदर उनको अपना हाथ साइड करके इन प्राइवेट प्लेयर्स के हाथ में देना है अपना सारा काम। इस सेक्टर पे इतना बड़ा रेवेन्यू पोटेंशियल बन सकता है सीएमएस इन्फो जैसी कंपनीज के लिए कि आप ना हिसाब भी नहीं लगा सकते। हर क्वार्टर इनकी ऑर्डर बुक का साइज बढ़ रहा है। क्यों? क्योंकि जितने भी बैंक्स हैं वो अपना लीगेसी सर्विसेज बिजनेस इन कंपनीज को दे रहे हैं। यहाँ पे पूरी की पूरी गेम पलट जाती है। क्यों? क्योंकि आपको ये पता है कि अगले 2 से 3 साल के टाइम पीरियड में मेरा रेवेन्यू ग्रोथ अगर बिजनेस के अंदर 3 गुना है इंडियन इकोनॉमी की जीडीपी से, तो आपके बिजनेस में बहुत बड़ा दम दिखाई दे रहा है। ये चीजों पे फोकस करिए, शेयर प्राइस सेकेंडरी पार्ट बन जाता है इसके बाद। Thank you.